मां सरस्थी के चर्णों में में नमन मंच पर ब्रागमान डांगी सर सर्पन साब और डांगी समाज के अब्डेक्ट महोदे और लोवंशी सर में सभी को तितने पेरेंस मंच पर और पेरेंस और मेरे प्यारे बच्चों और सहस्था के सिख्चको सबको मैं नमन करता हूँ खार्दिक सुपकामना देता हूँ यह प्रोग्राम जो हमारे स्कुल के प्रितिवा है प्रितिवा किसी भी प्रुषकार की बोताज नहीं होती है प्रितिवा अपने आप में एक सम्मान की हकदार होती है तो प्रितिवा को जो हम मोटिवेट करने के लिए प्रुषकार वित्रन करते हैं इस मोटिवेशनल से उनमें नहीं नहीं एनर्जी का संचार होता है और वो अपने कारी को और भी बैतर दंसे करते हैं तो अपने सहर अपने देश राज इस्टेट देश का नाम आगे रोशन करते हैं इसलिए प्रितिवा जो सम्मान कारी किरम होता है इसका मेरे साबसे बहुत जबर्जस महत होता है तो मैं एक चीज बताना चाहूंगा जितना भी मैंने 32 साल में एजुकेशन से पाया है मैं संसा के डारेक्टर सिरी डांगी सर्जी को वो सारी राय बताता रहता हूं और डांगी सर्जी भी वो सारे अप्लाय करते हैं और अपना दिमाग का भी इस्तमाल करते हैं तो संसा का वभिस्तों निस्चिती बहुत उज जुबल रहेगा और अब हम सारी चीज़ बेवे जोलते जाएंगा हर मैंना ताकि इस स्कूल के बच्चों का डेवलप्मेंट जबर दस्त होना चीए मानसिक और फिजिकली सभी रंग से स्ट्रांग होना चाहिए मेरा इसा मानना है कि बच्चे जब हेल्दी होते हैं तो वो उनमें एनर्जी जाता होते हैं और एनर्जी की कड़ाई भी करें प्यारे बच्चों मैं आप से भी चाहूंगा जो बच्चे पढ़ते हैं वहां मैंने देखा कि बुरे मन से पढ़ते हैं तो प्यारे बच्चों आपको एक सीग देना चाहूंगा जिस तरीके से हम दीपा करते हैं लबकियां रंगोली सजाती हैं बच्चे भी भर को सजाने में सब्सक्रक्षा होती है ठांक सप्रड он जो भी आपको टीचर यहां पूरा अच्छा डारीक्शन रहेगा क्योंकि कि हम लोग चा रहा हैं कि बेटर एजुकेशन दें और मैं हर जब भी सर मुझे याद करेंगे यार हर दो महिने में मोटिवेशनल वीडियो देने भी आउंगा आपको ताकि आप लोग इस ब्यावरा का नाम अपनी पृतिवा के माध्यम से पूरे देश में पहुचा दें इस काविर आप दाने एजुकेशन आपका बेहस रहेगा लेकिन मैं चाहता हूं कि मुझे यह जानकर बहुत खुशी हुई है कि ब्यावरा पब्लिक हिंदुर पब्लिक स्कूल ब्यावरा ने संभाग इस तर्पर खुकों में एक विजेता गनाएं जो कि तारिफ योग बात है चंद समय में संस्ता खुली है और प्राचिन शंस्ता या बहुत समय से चल रही है वो संभाग स्रपर फस्ट नहीं आए तो मुझे अच्छा लगा है क्याकि ये संस्ता ने इसमें भी परफार्मेंस किया है और संभाग स्रपर तेवर केरिस में भी अच्छा फर्स प्राइश पाया है यह भी गोरब की बात है और सांस किर्थिक प्रोग्राम का भी बिजेता रहा है 2018 में 2022 में पूरा व्यावरा में फर्स्ट पोजिशन लाया है और इसके लिए मैं इस संसा को और यहां के सिक्षक जनों को और जो तीम है उसके लिए मैं हार्थिक सुप्तामना दूँगा और संसात के में एजुकेशन लेवल रहेगा आप डोल्ट वाइगा जो भी सिकायत आप तुरी पेरेंस को है आप लिखित लिखिएगा उस सिकायत का समादान कर दिया जाएगा ओके कर दिया जाएगा